इडा और पिंगाला में संतुलन लाना एक बहुत महतुपूर्ण हिस्सा है संतुलित जीवन जीने के लिए दिन में चार बार 40 मिनिट के दौरान एक तरह का परिवर्तन होता है इन्हें संध्याकाल या संध्या कहते हैं क्योंकि इस समय एडा और पिंगला में संतुलन बहुत तेजी से बदलता है। योगिक परंपरा में इसे इस तरह देखते हैं। शरीर और मन जैसी कोई चीज नहीं होती। भौतिक शरीर होता है, मानसिक शरीर होता है, उर्जा शरीर होता है। उर्जा शरीर में 72,000 नाडियां शामिल होती हैं। जब हम नाडी कहते हैं, तो इसका मतलब है एक चैनल या रास्ता। नाडी का मतलब कोई नस नहीं है। अगर आप इस शरीर को काट कर खोलें, तो आपको नाडियां नहीं दिखेंगे, ऐसी कोई चीज भौतिक रूप में नहीं है। लेकिन अनुभव के तौर पर अगर आप अपने सिस्टम में उर्जा की गतिविधी की प्रकृती को देखें, तो आप पाएंगे कि वो हमेशा स्थापित मार्गों पर चलती है, इधर उधर कभी नहीं। तो 72,000 मार्ग हैं जिनसे वो गुजरती है, 36 दाइं और, 36 बाइं और, दोनों तरफ 36,000, दाइने को पिंगला कहते हैं, बाएं को इडा कहते हैं। इन्हें सूर्य और चंद्रमा भी कहा जाता है, तो ये दोनों, इडा और पिंगला या सूर्य और चंद्रमा, दाइं और बाइं, आपके मन के स्थर पर तारकिक और सहज ग्यान को दर्शाते हैं। जब मैं सहज ग्यान कहता हूँ, तो सहज ग्यान बोध का एक और आयाम नहीं है, बलकि सिर्फ गणना का एक और आयाम है. अगर आपके अंदर बराबर मात्रा में सूचना है, अगर आप तारकेक रूप से जाते हैं, तो किसी जगा पहुँचने में दस कदम लग सकते हैं. सहज ग्यान मतलब आपको दस कदम नहीं उठाने, आप बस कूट कर दसवे कदम पर पहुँच जाते हैं. मगर आज के आधुनिक शिक्षा प्रणालिया, सौ प्रतिशत सहज ग्यान के आयाम को कुचल रही हैं, सिर्फ तारकेक को विक्सित किया जा रहा है. किसी भी सहज ग्यान को बखवास कहकर खारिच कर दिया जाता है. हर चीज के लिए आपको बहुत सोचना पड़ता है. जो आपकी दादे नानी यूँ ही जानती थी, आज आपको वही चीज जानने के लिए अर्बो डॉलर का रिसरच करना पड़ता है. जब आपको हर चीज के लिए सोचना पड़ता है, और हर चीज में कई कदम लेने होते हैं, अब जीवन तनाव पून हो जाता है. जिन में आपको उन्हें फांद कर वहां तक पहुँचना होता है. वही सूचना, वही चीजें, बस आपको हर बार उतने ही कदम नहीं लेने पड़ते हैं. ये जीवन को तनाव पून्ड बना देता है, क्योंकि ये ऐसा है, जैसे आप अपनी कार दो पहियों पर चला रहे हूं, बाकी दोनों पहिये खाली और सुरक्षित हैं. मैं नहीं जानता कि कब इस्तिमाल के लिए, पर दो पहिये जो आप इस्तिमाल कर रहे हैं, उन पर भारी दबाव पड़ेगा. तो योगिक प्रणाली में, सहज ग्यान की एहमियत उतनी ही महतुपून है जितनी तारकिक की. तो इड़ा और पिंगला में संतुलन लाना, एक बहुत महतुपून हिस्सा है, संतुलिज जीवन जीने के लिए. खुद को जटिल स्थितियों में आसानी से चलाने में सक्षम होना, तभी संभव है जब आपके मन का सहज ग्यान संबंधी आयाम परियाप्त विक्सित हो. वरना छोटी चीज़ें आपको परिशान कर देंगी, क्योंकि हर चीज़ के लिए कई कदम हैं. यहां हम कुछ चीज़ें करेंगे, ताकि एड़ा और पिंगला में संतुलन ला सकें, जिससे आपको अनुभव के तौर पर इसकी एक समझ मिल सकें. अगर आप अपनी तरजनी उंगली को अपने नथुनों के नीचे रखते हैं, और धीरे-धीरे सांस छोड़ते हैं, देखिए कि किस नथुने में अभी सांस प्रबल है, कितनों का दाहिना है, बाया, ठीक है, ये दाया होता है या बाया, सिर्फ दो बैरल है, अगर पच्चीस होते, तो ये कितना जटिल होता है, अगर आप दिन भर के दौरान खुद पर गौर करें, तो आपने ध्यान दिया होगा, कि लगभग 40-48 मिनिट के बीच, सांस की प्रबलता दाएं से बाएं और बाएं से दाहिनी की तरफ बदलती है, क्या आपने कभी इस पर ध्यान दिया है? यह इसलिए होता है, क्योंकि सिस्टम के भीतर, उर्जा या प्राण की प्रबलता, जो शरीर की जीवन शक्ती है, वो पिंगला से इडा और इडा से पिंगला में बदलती रहती है, हर 40 मिनिट पर. एक बार उर्जा के बदलने के बाद, अगले आठ मिनिट के अंदर सांस बदल जाती है. अगर आप सेहत और खुशाली की संपून स्थिती में हैं, तो वो कुछ पलो में, या हम कह सकते हैं, तुरंध ही बदल जाएगी. ये परिवर्तन हर 40 मिनिट में होता है, पर दिन के कुछ समय के दौरान, जिने ट्वाइलाइट जोन कहा जाता है, जिसका मतलब है संध्याकाल. सूर्योदय से 20 मिनिट पहले, सूर्योदय के 20 मिनिट बाद, ओ, ठीक है सद्गुरू, अगर कोई दूसरा समय है तो बताईए. दोपहर से 20 मिनिट पहले, दोपहर के 20 मिनिट बाद, सूर्यास्त से 20 मिनिट पहले, सूर्यास्त के 20 मिनिट बाद, आधी रात से 20 मिनिट पहले और आधी रात के 20 मिनिट बाद, 40 मिनिट के दौरान, दिन में 4 बार, एक तरह का परिवर्तन होता है इन्हें Twilight Zone या संध्या कहते हैं क्योंकि इस समय इडा और पिंगला में संतुलन बहुत तेजी से बदलता है क्योंकि वो आपके अंदर तेजी से बदल रहा है इस समय उसमें संतुलन लाना बहुत आसान है एक हग तक दुनिया में लगभग हर कहीं किसी भी आध्यात्मिक प्रक्रिया या साधना का मतलब है सुभा शाम, संध्या आध्यात्मिक साधना का परियाय बन गई है, वो समय कई साधनाों का परियाय हो गया है। तो इडा और पिंगला में संतुलन लाना एक इनसान के संतुलत विकास के लिए महतुपूर्ण है आप वाकई अपने अंदर आराम तभी महसूस करते हैं जब आप किसी रूप में संतुलत होते हैं जब किसी तरह का संतुलन होता है तो परिशानी होती है है न? जब आप किसी तरह का संतुलन महसूस करते हैं तो परिशानी होती है सिर्फ जब आप एक खास संतुलन पा लेते हैं तभी आप वाकई आराम महसूस करते हैं तो आराम कभी इससे तय नहीं होता कि आप किस पर बैठे हैं या कहां हैं आराम इससे तए होता है कि आप अपने अंदर कितने संतुलित हैं ये मूल भूत आराम जो हर इंसान में होना चाहिए दुर्भाग्य से कई सारे लोग उससे वंचित हैं एक जगा पूरी सहजता से सिर्फ बैठना अभी अधिकांट्स लोगों के साथ नहीं हो पाता है ना बस आराम से बैठना पूरी सहजता से ये नहीं होता तो जवीज यानि आराम नहीं है तो ये डिसीज है चाहे आपने मेडिकल जाच कराई हो या नहीं ये एक बिमारी है अगर परिशानी एक समय के बाद जारी रहती है तो वो खुद को शरीर में एक खराबी के रूप में व्यक्त करेगी जो किसी तरह के रोग के रूप में दिखाई देती है हर तरह की समस्या के लिए अविश्वस्नी ये नाम सामने आ रहे हैं मूल भूत कारण कि सिस्टम क्यों अपनी अवधी पूरी नहीं करता इसे अपनी अवधी पूरी करने के लिए डिजाइन किया है पर ये अपनी अवधी पूरी नहीं कर रहा क्योंकि हम इसे असंतुलन के अलग-अलग स्तरों पर रखते हैं आप अपनी कार हर समय बस दो पहियों पर चलाते हैं, तो कुछ ना कुछ खराब होगा. तो इसी तरह पूरे सिस्टं को ठीक से नहीं रखा जा रहा है. सिस्टं में परियाप्त संतुलन नहीं है. केवल जब आप संतुलन में होते हैं, तभी आराम होता है, और लोग बिमार हैं इनसान सिर्फ इसलिए बिमार हैं क्योंकि वो नहीं जानते कि स्थिर कैसे रहें स्थिरता तब तक नहीं आएगी जब तक परियाप संतुलन ना हो केवल जब आप पूरी तरह संतुलित होते हैं आप अपने भीतर स्थिर हो सकते हैं परना ऐसा नहीं होगा